तीसरे चरण के मतदान से पहले केंद्रीय गृह मंत्री AMIT SHAH ने विपक्ष पर जोरदार हमला बोला। समाजवादी पार्टी को घेरते हुए AMIT SHAH ने कहा कि अगर गलती से भी समाजवादी पार्टी सत्ता में वापस आती है तो आजम खान, अतीक अहमद और मुख्तार अंसारी जैसे माफिया लोग जेल से बाहर आ जाएंगे। सपा ने संपत्ति हासिल करने का काम किया है। सपा शासन का एस का मतलब संपत्ति और पी का मतलब परिवार होता है। AMIT SHAH ने कहा कि जब AKHLASH YADAV मुख्यमंत्री थे तब से लगभग उनके परिवार के 46 लोगों को अलग अलग पदों पर रखा गया था। हालांकि इसी भाषण के दौरान AMIT SHAH एक गलती कर बैठे, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर लोग मजे लेने लगे। बता दें कि AMIT SHAH के भाषण का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें AMIT SHAH कह रहे हैं कि मैं युवाओं को बताना चाहता हूं कि आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना दो, इसके बाद जो भी बारहवीं पास करके इंटर में एडमिशन लेगा उसे BJP सरकार लैपटॉप और स्मार्टफोन देगी। अरे AKHLASH YADAV किसे डराने का काम कर रहे हो भाई? AMIT SHAH के इस बयान पर सोशल मीडिया पर लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। पत्रकार संजय शर्मा ने लिखा कि बारहवीं पास करके इंटर में एडमिशन सिर्फ योगी जी की सरकार में हो सकता है। अनिल यादव नाम के यूजर ने लिखा कि मुझे तो गृह मंत्री जी के इस भाषण में लगता है कि उन्होंने बारहवीं पास करने के बाद फिर से इंटर किया होगा। वाह रे मेरे गृह मंत्री, केवल सत्ता के खातिर कुछ भी बोल जाओ, कम से कम पद की गरिमा तो रखो। एक अन्य यूजर ने लिखा कि बारहवीं के बाद इंटर में एडमिशन हो नहीं सकता, इसलिए ना लैपटॉप मिलेगा ना मोबाइल फोन। मारवर्सी नाम के यूजर ने लिखा कि देश के गृह मंत्री को पता ही नहीं कि बारहवीं का मतलब और इंटर का मतलब क्या होता है। धन्य है देश के गृह मंत्री। क्रांति शुक्ला नाम के यूजर ने लिखा कि मतलब कभी नहीं मिलेगा, ना कोई इंटर दोबारा करेगा ना लैपटॉप पाएगा। आनंद शंकर नाम के यूजर ने लिखा कि नया फार्मूला है, ये सबको समझ नहीं आएगा। शंकर लाल नाम के यूजर ने लिखा कि नेताजी कुछ भी करने को तैयार है, सिर्फ वोट दे दो। श्रीराम सिंह नाम के यूजर ने लिखा कि BJP का समय खराब चल रहा है, कोई वोट नहीं दे रहा है, हिंदू मुस्लिम भी काम नहीं आ रहे हैं, लोगों का वोट नहीं पा रहे हैं BJP सरकार। बहुत दुख की बात है, मोदी जैसे नेता के लिए मंथन जरूरी है। ब्यूरो रिपोर्ट, bahujan halchal.
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal न्यूज।